नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। हिमाचल प्रदेश की आज अब तक की कोरोना वायरस अपडेट लेकर मैं आपके सामने हाजिर हूं। आज अब तक हिमाचल प्रदेश में अठहत्तर नए मामले सामने आ चुके हैं। किस जिले और किस जगह से जो नए मामले सामने आए तो इस वीडियो में देखेंगे। और दो और कोरोना संक्रमितों की मौत भी हो चुकी है। तो लगातार हर दिन कोरोना संक्रमित मरीजों की डेथ का मामला भी सामने आ रहा है। प्रदेश में अठहत्तर नए पॉजिटिव मरीज, दो और लोगों की मौत। हिमाचल में बुधवार को कोरोना ने दो और लोगों की जान ले ली। चंबा के जुलहकड़ी के साठ वर्षीय बुजुर्ग ने अमृतसर के एक अस्पताल में दम तोड़ दिया, जबकि पालमपुर के फरेड की रहने वाली तैंतालीस वर्षीय महिला की मौत टांडा मेडिकल कॉलेज में हुई। प्रदेश में अब तक कोरोना से इकतीस जानें जा चुकी हैं। चंबा के बुजुर्ग के पिछले दिनों सर्दी, जुकाम और बुखार के लक्षणों के बाद सैंपल लिए गए थे, जिसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी। परिजन उन्हें इससे पहले ही उपचार के लिए अमृतसर ले गए थे, जहां पर बुधवार सुबह उन्होंने दम तोड़ दिया। उधर टांडा मेडिकल कॉलेज में भर्ती पालमपुर के फरेड की महिला की सर्जरी होनी थी। इस बीच महिला की मौत होगी। महिला की टेस्ट सैंपल रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। प्रदेश में बुधवार को अठहत्तर कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आए। सिरमौर में बतालीस, चंबा तेरह, शिमला बारह, कांगड़ा सात और बिलासपुर में एक पॉजिटिव मामला सामने आया है। इसके साथ ही प्रदेश में संक्रमितों का कुल आंकड़ा पाँच हज़ार दो सौ इकतीस पहुंच गया है। सक्रिय मामले तेरह सौ इकहत्तर हैं। अब तक तीन हज़ार सात सौ सतहत्तर मरीज ठीक हो चुके हैं। बुधवार को उनतीस और मरीज ठीक हुए। कोरोना से इकतीस की मौत हो गई है। इक्यावन मरीज राज्य के बाहर चले गए हैं। उधर प्रदेश में बुधवार को नए आए मामलों में सबसे ज़्यादा बयालीस सिरमौर जिले से हैं। इसके अलावा चंबा में तेरह, शिमला में बारह, कांगड़ा में सात और कुल्लू में तीन और बिलासपुर में एक कोरोना मरीज सामने आया है। उधर नागरिक अस्पताल पांवटा साहिब का एक वरिष्ठ सहायक कोरोना संक्रमित पाया गया है। संपर्क में आने वाले अस्पताल प्रभारी समेत आठ स्टाफ सदस्यों को होम आइसोलेट किया गया है। अस्पताल पांवटा साहिब कार्यालय तीन दिन तक सील रहेगा। सीएमओ सिरमौर डॉक्टर के के पराशर ने कहा कि पांवटा अस्पताल में आपातकाल कक्ष व ओपीडी सुचारू रूप से चलते रहेंगे। तो ये थी आज की कोरोना वायरस अपडेट। दो लोगों की मौत और अठहत्तर नए मामले सामने आए हैं। तो इसी तरह की अपडेट आगे भी हमारे चैनल पर आती रहेंगी, तो हमारे चैनल के साथ जुड़े जाइए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में लगे घंटी के आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, कोई भी महत्वपूर्ण अपडेट आपसे मिस ना हो। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इसी तरह किसी और महत्वपूर्ण अपडेट के साथ।